आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कोयले से बिजली कैसे पैदा की जाती है और कितने कोयले से कितने दिन की बिजली बनाई जा सकती है। पाकिस्तान कोयले से बिजली पैदा क्यों नहीं करता और पाकिस्तान को कोयले की बिजली पर ही मुंतकिल क्यों नहीं किया जाता। तो जानते हैं अपनी आज की वीडियो में ये तमाम बातें, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दें। तो शुरू करते हैं अब अपनी आज की वीडियो। नाज़रीन, कोयले से बिजली बनाना एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत ही पुरानी है। हज़ारों साल पहले ही इसकी दरियाफ़्त हो चुकी थी और बहुत से ममालिक में कोयले से बिजली तैयार की जा रही है। यही वजह है कि हम बहुत से मुल्क हमसे आगे हैं और पाकिस्तान तरक्की में बहुत ही पीछे रह चुका है, क्योंकि हम इनोवेटिव आइडियाज़ को अपनाते ही नहीं। कोयले से बिजली कैसे तैयार की जाती है, ये फार्मूला बहुत ही आसान है। ये कोई ज़्यादा महंगा भी नहीं और ज़्यादा मुश्किल भी नहीं। अब हम आपको बताते हैं कि इसका तरीक़ाकार क्या होता है। सबसे पहले कोयले को कोयले की कान से ट्रेन पर लोड कर लिया जाता है और ट्रेन पर लोड करने के बाद इसे पावर स्टेशन जहां पर बिजली बनाई जाती है वहां पर लाया जाता है। इसके बाद ट्रेन के डब्बों को ट्रेन से अलग कर लिया जाता है जिनमें कोयले होते हैं और फिर बड़ी मशीनों और क्रेन की मदद के साथ उन्हीं डब्बों को उल्टा दिया जाता है और उल्टाने के बाद तमाम तर कोयले उस जगह पर इकट्ठे कर लिए जाते हैं जहाँ पर बिजली बनाने का अमल शुरू करना होता है। ट्रेन से कोयले को अनलोड करने के बाद जब तक वो वहाँ पर पड़ा रहता है तब तक उसको बार बार पानी का स्प्रे किया जाता है ताकि ये कोयला यहाँ पर ही रहे और हवा में उड़ ना जाए, ये भारी हो जाए, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट कोयला हल्का होता है और ये हवा में उड़ जाता है जब इसकी राख बन जाती है। अब इसके बाद इसे बड़ी मशीन में डाल दिया जाता है जो कि इसे बहुत ही आसानी से बारीक पीस कर इसका पाउडर बना देती है। अब इसका पाउडर बना लिया जाता है और उसको फिर boiler में भेजा जाता है, जहां पर फ़ौरन से कोयला आग पकड़ लेता है क्योंकि उसके नीचे आग जल रही होती है। यहाँ पर कोयले की जो राख हल्की होती है वो ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाती है boiler में और जो राख भारी हो जाती है वो boiler से नीचे गिर जाती है। अब यहाँ पर आग जल रही होती है, इसके साथ यहाँ पर हवा भी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए हल्की राख ऊपर की तरफ उड़ना शुरू कर देती है। लेकिन यहाँ पर एक मुकम्मल प्रोसेस लगाया जाता है जो कि ये समझ लीजिए कि बड़े बड़े पाइप की मदद से लगाया जाता है। Boiler के ऊपर बड़े बड़े पाइप्स लगाए जाते हैं जिनका रुख उस तरफ किया जाता है जहाँ पर हमने बिजली को तैयार करना होता है। जब राख उड़ती है और वो ऊपर की तरफ जाती है तो वो उसके बाद फिर उसी पाइप के अंदर से होती हुई गुजरती है जो कि उसके ऊपर लगाया जा चुका है, ताकि ये राख बाहर की तरफ ना निकले बल्कि इसी पाइप के अंदर ही गर्दिश करती रहे।
और फिर इस राख को चिमनियों के रास्ते फ़िल्टर किया जाता है और फ़िल्टर करने के बाद इसको हवा में छोड़ दिया जाता है। आग की भाप से जब turbine चलाया जाता है तो सबसे पहले turbine को उसके साथ फिक्स कर लिया जाता है। आग के अंदर से भाप इतनी तेज़ होती है, यानी एक एक हवा की तरह चलती है, वो हवा इस कदर तेज़ होती है कि turbine को घुमा देती है और वो turbine आगे से एक जनरेटर को चला रहा होता है। ये जनरेटर वही जनरेटर होता है जिसमें आम तौर पर बिजली पैदा की जाती है। अब उसको जब उसके साथ अटैच कर लिया जाता है, turbine को उस जनरेटर के साथ अटैच किया जाता है, तो वो हवा फिर आगे जाकर एक ऐसा मादा पैदा करती है जो कि बिजली होती है। यहाँ पर एक मैग्नेटिक प्रोसेस होता है जिससे बिजली अमल में आ जाती है और वो बिजली फिर उस ट्रांसफार्मर में स्टोर होना शुरू हो जाती है। स्टोर करने के बाद इस ट्रांसफार्मर को लोड किया जाता है और फिर इसको वहाँ पर भेजा जाता है जहाँ पर बिजली की डिमांड होती है। इसी तरह ये बिजली घरों में भी सप्लाई की जाती है। अब हम आपको बताते हैं कि कितने कोयले से कितने दिनों की बिजली पैदा की जाती है। तो 1.5 मिलियन कोयले से 40 दिन की बिजली बनाई जाती है, जो मेरे ख्याल से एक ऐसा अमल है जो कि हमें सस्ता पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर हमें एक इशारिया पाँच मिलियन कोयले से चालीस दिन की बिजली मिल जाती है तो ये बिजली बहुत ही ज़्यादा मिल रही है हमें, जिससे हमारे अगर हम अपने मुल्क की बिजली इसी से पैदा करना शुरू कर दें तो हमारी बिजली के बिलों में काफ़ी हद तक कमी आएगी और हमें बिजली के बिल ज़्यादा नहीं अदा करने पड़ेंगे। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।